हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS number one पे। आज हम इस वीडियो में पिछले एक साल के महत्वपूर्ण Current Affairs को देखेंगे, जिसमें केवल वही Current Affairs है जो किसी भी एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इसे आप देखना ना भूलें और वीडियो में अंत तक बने रहें। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें, जिससे बाकी सभी दोस्तों को इसका लाभ मिल सके। तो आइए शुरू करते हैं। 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 प्रस्तुत किया गया, जिसके तहत जम्मू कश्मीर तथा लद्दाख दो केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया गया और 9 अगस्त 2019 को यह विधेयक राष्ट्रपति की स्वीकृति के पास अधि पश्चात अधिनियम बन गया। जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम पुनर्गठन विधेयक 2019 कब पेश किया गया था? तो यह 5 अगस्त 2019 को पेश किया गया था और अंततः इस पर राष्ट्रपति को राष्ट्रपति की स्वीकृति कब मिल गई? तो वह 9 अगस्त 2019 को मिल गई। 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर राज्य भारत के नए दो केंद्र शासित प्रदेश, एक जम्मू कश्मीर जो अनुच्छेद दो सौ उनचालीस ए के अनुसार बना और एक लद्दाख जो अनुच्छेद दो सौ उनचालीस के अनुसार बना, में विभक्त हो गया। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू को बनाया गया तथा लद्दाख के पहले उपराज्यपाल राधा कृष्ण माथुर को बनाया गया। तो जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल कौन बने? गिरीश चंद्र मुर्मू। और लद्दाख के पहले उप उपराज्यपाल कौन बनाए गए? राधा कृष्ण माथुर। वर्तमान में केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर की ग्रीष्मकालीन राजधानी श्रीनगर एवं शीतकालीन राजधानी जम्मू को बनाया गया है, इसको याद रखेंगे। केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख की राजधानी लेह को बनाया गया है। जम्मू कश्मीर को विधानसभा के साथ केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया है, यानी जम्मू कश्मीर में विधानसभा है। अब जम्मू कश्मीर विधानसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष का हो गया है, जबकि पहले छः वर्ष का था। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर विधानसभा में कुल ग्यारह सीटें होंगी, जिसमें से 24 सीटें पाक अधिकृत कश्मीर के लिए रिक्त रहेगा और 90 सीटों पर चुनाव होगा। कुल 114 सीटों में से 24 सीटें पाक अधिकृत कश्मीर के लिए रिक्त रहेंगी और 90 सीटों पर चुनाव किया जाएगा। कहाँ पे? जम्मू कश्मीर में। अब जम्मू कश्मीर को लेकर, जम्मू कश्मीर से लोकसभा की पाँच सीटें हैं तथा राज्यसभा की चार सीटें होंगी और लद्दाख से एक सीट लोकसभा के लिए होगा।
वर्तमान में केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में कुल 22 जिले हैं। यहाँ पे भारतीय कुछ नोट हैं और उन पे छपे हुए कुछ चित्र हैं, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसको याद रखेंगे। जो दस रुपया का नोट है उस पे कोणार्क का सूर्य मंदिर का चित्र छपा हुआ है। पचास रुपये के नोट पे हम्पी का पत्थर से बना रथ का चित्र छापा गया है और सौ रुप सौ रुपया के नोट पे रानी का वाब का चित्र छपा हुआ है। दो सौ रुपया के नोट पे सांची का स्तूप का चित्र छापा हुआ है। पाँच सौ के नोट पे लाल किला का नोट लाल किला का चित्र छपा हुआ है और दो हज़ार के नोट पे मंगलयान का चित्र छपा हुआ है। राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महिलाओं की कुछ नियुक्तियाँ हैं जो काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। इंदु मल्होत्रा सुप्रीम कोर्ट में जज बनी पहली महिला वकील। सुप्रीम कोर्ट में जज बनी पहली महिला वकील इंदु मल्होत्रा। ज्योति शर्मा सेना की पहली महिला जज बनी है। सेना की पहली महिला जज कौन बनी है? ज्योति शर्मा बनी है। नुपुर कुलश्रेष्ठ पहली महिला DIG Indian coast guard. Indian coast guard में पहली महिला डीआईजी कौन बनी है? नूपुर कुलश्रेष्ठ। हीना जायसवाल वायुसेना की पहली महिला फ्लाइट इंजीनियर बनी है। भावना कंठ भारत की पहली महिला लड़ाकू विमान पायलट बनी है और चंद्रानी मुर्मू सबसे युवा सांसद बनी है। शिवांगी जोशी नौसेना की पहली महिला पायलट बनी है और सुमन कुमारी पाकिस्तान की पहली हिंदू महिला जज बनी है। आरोही पंडित अटलांटिक महासागर पार करने वाली पहली महिला पायलट बनी है और गौरी सावंत देश की पहली ट्रांसजेंडर चुनाव आयुक्त बनी है, चुनाव राजदूत बनी है। आयुक्त नहीं, चुनाव राजदूत बनी है। सालिजा धामी सालिजा धामी भारत की पहली महिला फ्लाइट कमांडर बनी है और तुलसी गैबर्ड यूएसए के राष्ट्रपति चुनाव में खड़ी होने वाली प्रथम हिंदू महिला हैं। उर्सुला वान डेर लेयन यह यूरोपीय आयोग की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। आगे देखते हैं। प्रधानमंत्री को प्राप्त सर्वोच्च पुरस्कार, ये 2019 से लेकर 2016 से लेकर 19 के बीच में प्रधानमंत्री को जितने भी सर्वोच्च पुरस्कार मिले हैं वो सभी हैं, उसको देखेंगे। Order of Abdul Aziz Al Said पुरस्कार 2016 यह सऊदी अरब के द्वारा प्रदान किया गया था।
अमीर अमानुल्लाह खान पुरस्कार 2016 यह अफगानिस्तान के द्वारा प्रदान किया गया था। सियोल शांति पुरस्कार 2018 यह 2018 में प्रदान किया गया था और यह दक्षिण कोरिया के द्वारा प्रदान किया गया था। ग्रैंड कॉलर पुरस्कार 2018 यह भी 2018 में प्रदान किया गया था और यह फिलिस्तीन के द्वारा प्रदान किया गया था। Champion of the earth award 2018 यह 2018 में भारतीय प्रधानमंत्री को प्रदान किया गया था और यह यूनाइटेड नेशन के द्वारा प्रदान किया गया था। ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड 2019 इसको 2019 में प्रधानमंत्री को प्रदान किया गया था और यह Bill and Melinda Gates Foundation के द्वारा प्रदान किया गया था। The King Hamad Order of the Renaissance 2019 यह बहरीन के द्वारा प्रदान किया गया था। ऑर्डर ऑफ जायद अवार्ड 2019 यह संयुक्त राज्य अमीरात यूएई के द्वारा प्रदान किया गया था। Saint Andrews the Apostle award 2019 यह रूस के द्वारा प्रदान किया गया था। Philip Kotler award 2019 Kellogg school of management के द्वारा प्रदान किया गया था। Rule of Nishat Izzuddin award 2019 यह मालदीव के द्वारा प्रदान किया गया था। भारतीय वन रिपोर्ट 2019 यह हर एक दो साल पे वन रिपोर्ट आता है, जो 2019 में एक नया वन रिपोर्ट आया है जिसमें वन से संबंधित सारे विवरण दिए गए हैं। तो आइए देखते हैं। पर्यावरण एवं वन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने 30 दिसंबर 2019 को भारत में वन क्षेत्र की स्थिति रिपोर्ट 2019 सोलहवीं जारी किया। यह कौन सी रिपोर्ट है? यह सोलहवीं रिपोर्ट है और इससे पहले पंद्रहवीं रिपोर्ट कब आई थी? वह 2017 में आई थी और सत्रहवीं रिपोर्ट 2021 में आएगी। यह रिपोर्ट भारतीय वन सर्वेक्षण द्वारा तैयार किया गया है। भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट किसके द्वारा तैयार किया गया है? तो भारतीय वन सर्वेक्षण द्वारा तैयार किया गया है। वन स्थिति रिपोर्ट एफएसआई द्वारा दो वर्ष के अंतराल पर प्रकाशित किया जाता है और भारत का पहला वन रिपोर्ट उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में जारी किया गया था। भारत का पहला वन रिपोर्ट कब जारी किया गया था? उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में जारी किया गया था। अब इस रिपोर्ट से परीक्षा उपयोगी कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं, इसको याद रखेंगे। पहला है देश में कुल वन एवं वृक्षावरण। कुल वन एवं वृक्षावरण इसको नहीं याद रखेंगे, केवल प्रतिशत परसेंटेज याद रखेंगे। 24.56 परसेंट है। देश में कुल वन आवरण 21.67 परसेंट है। देश में कुल वृक्षावरण 2.89 परसेंट है। और वर्ष 2017 की तुलना में कितना वृद्धि हुआ है? तो वह हुआ है जीरो दशमलव सिक्स फाइव परसेंट वृद्धि हुआ है।
वनावरण में वृद्धि कितना हुआ है? तीन लाख तीन हज़ार नौ सौ, माफ़ कीजिएगा, वन आवरण में वृद्धि तीन हज़ार नौ सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर हुआ है तथा वृक्षावरण में वृद्धि एक हज़ार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर हुआ है। देश में कुल मैंग्रोव वन कितना है? चार हज़ार नौ सौ पचहत्तर वर्ग किलोमीटर पर मैंग्रोव वन फैला हुआ है और मैंग्रोव वन में वृद्धि कितना हुआ है? तो चौवन वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है। सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला राज्य मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश और छत्तीसगढ़ है, जबकि वन क्षेत्र में वृद्धि करने वाला राज्य कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और केरल है। सर्वाधिक वन वनावरण प्रतिशत वाला राज्य मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश और मेघालय है। भारत में बासठ हज़ार चार सौ छाछठ आर्द्र भूमियाँ देश के तीन दशमलव आठ तीन क्षेत्र में विस्तृत है। आर्द्र भूमि भारत के कितने क्षेत्र पर विस्तृत है? तो तीन दशमलव आठ तीन प्रतिशत क्षेत्र पर विस्तृत है। भारतीय राज्य में गुजरात में सर्वाधिक आर्द्र भूमि है। भारतीय भारत भारत के सभी राज्यों को अगर मिला दें, सभी राज्यों में देखें तो सर्वाधिक आर्द्र भूमि किस राज्य में स्थित है? तो गुजरात राज्य में स्थित है। भारतीय सेनाओं द्वारा कुछ ऑपरेशन किया गया जिसको एक विशेष नाम से जाना जाता है। तो आइए देखते हैं किस ऑपरेशन का क्या कोड था। ऑपरेशन बंदर, यह बालाकोट स्ट्राइक का कोड था। बालाकोट स्ट्राइक का कोड क्या था? ऑपरेशन बंदर। ऑपरेशन वनीला, यह नौसेना द्वारा मानवीय सहायता तथा आपदा राहत मिशन के लिए जो ऑपरेशन किया गया था उसका नाम था ऑपरेशन वनीला। ऑपरेशन संकल्प, भारतीय नौसेना द्वारा समुद्री सुरक्षा हेतु खाड़ी में चलाया गया यह ऑपरेशन था। ऑपरेशन सनराइज टू, यह ऑपरेशन भारत एवं म्यांमार की सेनाओं द्वारा आतंकवादी शिविरों को नष्ट करने के लिए संयुक्त ऑपरेशन था। ऑपरेशन सुदर्शन, बीएसएफ द्वारा पंजाब एवं जम्मू का जम्मू में पाकिस्तानी सीमा पर घुसपैठ रोधी उपायों को पुख्ता बनाने के लिए था। ऑपरेशन थ्रस्ट, ऑपरेशन थ्रस्ट जो है वो रेलवे सुरक्षा बलों द्वारा रेलवे परिसर में एवं गाड़ियों में अनाधिकृत ब्रांड वाले पानी की बोतल की बिक्री पर रोक हेतु चलाई गई थी। ऑपरेशन समुद्र मैत्री, यह जो है भारत द्वारा भूकंप और सुनामी प्रभावित इंडोनेशिया की मदद के लिए चलाया गया था। ऑपरेशन थंडर, यह रेलवे द्वारा आरक्षित टिकटों की कालाबाजारी रोकने हेतु चलाया गया था। और ऑपरेशन 25 यह पुलवामा के मास्टरमाइंड आतंकी गाजी रशीद को पकड़ने हेतु चलाया गया ऑपरेशन था।
आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें। और यदि अभी आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।